देखिए मिस्टर मिश्रा, देखिए, तो अब अगर आपको एटॉमिक साइज का, एटॉमिक साइज के ज्ञान अगर आपको समझ आए तो आपको रिएक्टिविटी का ज्ञान समझ आएगा। ये बात समझ आ गई? कैसे कनेक्ट होगा वो मैं आपको खुद ही दो मिनट में समझ आ जाएगा। जैसे जैसे फॉर एग्जांपल ये अल्कली है, अल्कली में जैसे जैसे आप नीचे जा रहे हैं तो जो एटॉमिक साइज है वो बड़ा होने वाला है। यहां तक समझ आ गया? साइज बड़ा होने वाला है। जो अल्कली है उसका काम क्या है? उसका काम है इलेक्ट्रॉन को छोड़ना। ये बात समझ आ गई भाई? अल्कली का मतलब क्या है? जैसे sodium है टू एट वन, उसका काम क्या है? एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ना, लूज करना। ओके सर, तो अब जैसे जैसे आप नीचे आएंगे इलेक्ट्रॉन छोड़ना उतना ही आसान होता जा रहा है, क्योंकि एटॉमिक, बिल्कुल ठीक, बिकॉज ये जो इलेक्ट्रॉन है यार, ये देखिए यहां तक ये पूरा जो अल्कलीज है उसमें ये जो एक इलेक्ट्रॉन है, रिएक्टिविटी तो इसी एक इलेक्ट्रॉन पे डिपेंडेंट है। जब तक आप यहाँ नीचे, जैसे जैसे आप नीचे आते जाएंगे तो वो जो इलेक्ट्रॉन है जो सारे फसाद की जड़ है वो पिताजी से उतना दूर होता रहेगा, तो रिएक्टिविटी ऑफकोर्स जैसे जैसे नीचे अल्कली में वो इंक्रीज होती जाएगी। यहां तक ठीक है? ये बात समझ में आ गई मैडम? रिकॉर्ड हो रहा है। अब अगर आप इसको कंपेयर करोगे हेलोजन से, Halogens में जैसे जैसे, ओके पहले समझिए हेलोजन में रिएक्टिविटी का मतलब क्या होता है। हेलोजन में रिएक्टिविटी का मतलब ये होता है कि जो ये इलेक्ट्रॉन चोरी करके कहीं से लाएंगे, कितनी जल्दी आप उसको सेट कर सकते हैं। मतलब बहू, बहू जो घर पे आएगी, ओ बहू की विदा, तो बहू जो घर पे आएगी वो कितनी जल्दी घर में सेट हो सकती है, है ना? घर का माहौल कैसा है? मेरी बात समझ में आ रही? अब अगर आप देखेंगे तो इनका जैसे आउटरमोस्ट shell में सात इलेक्ट्रॉन है, ये बात समझ में आ गई यार। ये भी एक इलेक्ट्रॉन लाएगा, ये भी एक इलेक्ट्रॉन लाएगा, ये भी एक इलेक्ट्रॉन, ये भी एक इलेक्ट्रॉन, ये भी एक इलेक्ट्रॉन, सब एक ही इलेक्ट्रॉन लाने वाले हैं बाहर से। बट अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये इन दोनों में देख लीजिए, जैसे ये टू फाइव है और ये नहीं टू फाइव नहीं यार, क्या लिख, नहीं नहीं मैडम ये क्या है, टू एट सेवन, हाँ टू एट सेवन, ये टू सेवन है, हाँ। तो फ्लोरीन और क्लोरीन को ही अगर आप ध्यान से देखेंगे, फ्लोरीन में जो एक इलेक्ट्रॉन आएगा वो दूसरी शेल में जाके बैठेगा, क्लोरीन में जो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आएगा वो तीसरी शेल में जाके बैठेगा।
ब्रोमीन में चौथी शेल में जाके बैठेगा, आयोडीन में पांचवी शेल में जाके बैठेगा, एस नाइन में और भी दूर बैठेगा। मतलब न्यूक्लियस से उतना ही दूर बैठ रहा है। जो घर की बहू आ रही है वो उस अट्रैक्टिव फोर्स से उतना ही दूर बैठी है, तो यार वो कैसे एडजस्ट हो पाएगी? नहीं समझ में आया। तो इसलिए जो रिएक्टिविटी है Halogens में, जैसे जैसे आप नीचे लाएंगे तो जो रिएक्टिविटी है वो कम होती रहेगी। नहीं समझ में आया? क्योंकि रीजन अलग अलग है। और मैं देखिए, मैं जब भी आपको ये भी समझा रहा था और इसी पे मैं टाइम लगा रहा हूँ, और नाइन्थ में, टेंथ में, इलेवंथ में भैया सेम रीजन चलने वाला है। जो कोर रीजन है वो उसका साइज है, size across the period, size down the group. क्योंकि वो साइज का फंडा अगर आपको समझ आता है तो ये फंडा बहुत जल्दी समझ आ जाता है। और भाई तू थोड़ा सा और आगे भी जाएगा, क्योंकि तेरे लिए जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनेंगे वो बनेगा आयोनाइजेशन पोटेंशियल, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, है ना, वो भी थोड़ा सा एक क्वेश्चन यहाँ आएगा, बट उसका जो लिंक है वो अभी हम जो डिस्कशन कर रहे हैं उसी के साथ है। और ये क्वेश्चन लेटर आएगा जरूर। यहाँ तो कोई डाउट है भाटिया जी? कोई डाउट है? समझ आ गया? तो एल्कली में जब आप नीचे जाते हैं, एल्कली में जब आप नीचे जाते हैं तो रिएक्टिविटी बढ़ती है, क्योंकि उसका काम है इलेक्ट्रॉन को छोड़ना। बट हेलोजन में जब आप नीचे जाते हैं तो रिएक्टिविटी कम होती है, बिकॉज वो जो नया इलेक्ट्रॉन आता है वो अंदर सेट नहीं हो पाएगा। और ये डिपेंडेंट है साइज ऑफ द एटम पर। भाई डाउट है तो रोक लीजिए।